हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे रस के बारे में। दोस्तों ras kya hai, रस कितने प्रकार का होता है और ये हमें हाई स्कूल इंटर दोनों में देखने को मिल जाएगा, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, और बहुत इंपॉर्टेंट है। दो नंबर हमें से दो नंबर इसमें से पूछा जाएगा। इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें इसका उदाहरण कैसे लिखना है, कैसे हमें स्पष्टीकरण लिखना है और कैसे हमें इसकी परिभाषा लिखनी है, ये हमें यहाँ पर ट्रिक पता होनी चाहिए। क्योंकि अगर हम गलत लिखेंगे तो हमें एक से डेढ़ नंबर मिल जाएगा, हमें दो नंबर पूरे चाहिए। तो दो नंबर पूरे कैसे पाएंगे ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों मैं रस के बारे में बताऊंगा, रस कितने प्रकार के हैं। दोस्तों यहाँ पर रस, ras kya hai, जैसे आप कोई भी काव्य पढ़िए, जैसे कोई काव्य पढ़ लीजिए, आप पढ़ते हैं मेवाड़ मुकुट या कुछ भी पढ़ते हैं, जैसे श्याम नारायण पांडे का पढ़ते हैं हल्दी घाटी, तो उसमें आपको वीरता का उत्साह अनुभव होता है। जैसे चढ़ चेतक पर तलवार उठा करता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। तो इसमें आपको कुछ मतलब एक वीरता लगी कि इसमें कोई वीर पुरुष की बात की गई या वीरता की बात की गई है। तो दोस्तों उसमें से आपको एक रस उत्पन्न हुआ, यानी आपको एक क्षत्रिय भाव या आपको वीरता, इसका एक रस उत्पन्न हुआ, एक इसकी अनुभूति हुई, वही रस है। जैसे अब यहाँ पर किसी काव्य को पढ़ने या सुनने से जो आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। और रस कोई भी सॉन्ग सुन लीजिए, अब सॉन्ग से जो आपको अनुभूति हो, रति की प्रेम की अनुभूति हो या फिर करुणा की अनुभूति हो या फिर हास्य की अनुभूति हो, वही रस है। यानी आप कोई भी पोयम पढ़िए, कोई भी कविता पढ़िए या कोई भी सॉन्ग सुनिए, आप जो भी पसंद करते हैं, दोहा पढ़िए, तो उससे जो आपको अनुभूति हो, जो आपको मन में आपको आनंद मिले, वही रस है। तो रस को मैंने आपको अच्छे से डिफ-, डिफाइन किया, आपको अच्छे से समझ में आ भी गया होगा ras kya hai. तो रस दरअसल नौ प्रकार के होते हैं। तो नौ प्रकार के रस में जो हमारा इंटर के सिलेबस में है, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, जो इस सब में पूछा जाएगा, मैं उतने की ही बात करूंगा। तो इतने में पांच रस आते हैं और उन्हीं पांच रस की मैं बात करूंगा। श्रृंगार, करुण, हास्य, वीर और शांत, यही पांच रस हैं जो मैं बात करूंगा और यही नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ चारों के लिए यही पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। श्रृंगार रस पहला देखते हैं। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव जो होता है वो प्रेम होता है, रति, रति मतलब प्रेम। तो नायक और नायिका के मन में संस्कार रूप से स्थित रति या प्रेम जब, जब रस की अवस्था को पहुंचकर आस्वादन की योग्य हो जाता है तो वह श्रृंगार रस कहलाता है। यानी मतलब जैसे नायक नायिका, आप नायक मतलब वैसे इंग्लिश में इसको कहें तो हीरो होता है, यानी आप कुछ भी कह सकते हैं, दो कोई प्रेमी या दो कोई जो आपको, जैसे मैंने यहाँ पर उदाहरण लिखा हुआ है, एक खग मृग है मधुकर श्रेणी, या मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ। दूल्हा श्री रघुनाथ बने दूल्हे से सुंदर मंदिर माही, गावत गीत सबय सुन सुंदर वेद जुआ जुर भी पढ़ाई। तो यहाँ पर राम और सीता के बारे में बात किया गया है।
यहाँ पर राम और सीता के बारे में बात किया गया तो यहाँ पर राम नायक, सीता नायिका है। तो इस प्रकार यहाँ पर नायक और नायिका के मन में संस्कार रूप से स्थिर रहती है। प्रेम जब रस की अवस्था को पहुंचकर आस्वादन के योग्य हो जाता है तो श्रृंगार रस कहलाता है। उदाहरण मैंने लिखा हुआ है, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखे सीता मृग इतना तो बहुत है, लेकिन आपको कोई अच्छा उदाहरण चाहिए तो आप लिख सकते हैं, दूल्हा श्री रघुनाथ बने, दूल्हे से सुंदर मंदिर माही, गावत गीत सब सुनी सुंदरी, वेद जुआ जुरी विप्र पढ़ाई। आप यह लिख सकते हैं, आपको आपको भी कोई पता होगा या आप कहीं बुक से भी देख सकते हैं कोई अच्छा उदाहरण। फिर अगला है करुण रस। करुण रस यहाँ पर बंधु विनाश, बंधु वियोग, द्रव्य विनाश, प्रेमी सदैव के लिए बिछड़ जाने पर करुण रस उत्पन्न होता है। जैसे बंधु विनाश यानी किसी मित्र या इसका विनाश या बंधु वियोग, बिछड़ जाना, द्रव्य नाश, किसी वस्तु का नष्ट होना और प्रेमी के सदैव के लिए बिछड़ जाने पर करुण रस उत्पन्न होता है। जैसे इस करुणा कलित, इसका अस्थायी भाव जो होता है शोक होता है। उदाहरण देखते हैं, इस करुणा कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती क्यों, हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती। ये जयशंकर प्रसाद जी का आंसू जो लिखा गया है उसी में से लिया गया है। तो इसमें आलंबन जो है प्रिया है और उसके मतलब प्रिया की मृत्यु हो जाती है तो उसी का यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर इस करुणा कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती क्यों, हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती। आपको अस्थायी भाव जरूर से लिख देना है, ठीक। अब अगला रस देखते हैं। तो अगला है हास्य रस। किसी की वेशभूषा यानी किसी के वस्त्र को देखकर, किसी की वाणी, किसी को बोली सुनकर, चेष्टा किसी की मतलब जो वो इधर उधर यानी मनोरंजन करता है एक प्रकार का, आदि की विकृति को देखकर हृदय में जो विनोद भाव, विनोद मतलब जो भाव उत्पन्न होता है उसे ही हास्य रस है। जैसे आप कोई भी पढ़िए, जैसे शीश पर गंगा हंसे भुजन भुजंगा हंसे, हास्य ही को दंगा भयो नंगा के विवाह में। तो मैं एक उदाहरण आपको, नाना वाहन नाना वेशा बिहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख का बिनु पद कर को बहुपद बाहु। तो इसमें जो है जो शिव जी का विवाह होता है, नाना वाहन विभिन्न प्रकार के वाहन, नाना वेशा विभिन्न प्रकार के वेश के साथ यानी विभिन्न प्रकार के वस्त्रों के साथ, नाना वाहन नाना वेशा बिहसे शिव समाज निज देखा, यानी जो शिव, शिव जी का विवाह होता सारा समाज उन्होंने देखा। को मुखीन, कोई मुखी, किसी के पास मुखी नहीं था, जो शिव जी के बाराती आए थे किसी के पास मुखी नहीं था। को मुखीन विपुल मुख का हो, किसी के पास बहुत सारे मुख थे। बिनु पद कर को बहुपद भाव, किसी के पास पैर ही नहीं था और किसी के पास बहुत सारे पैर थे। तो यहाँ से आपको हास्य की उत्पत्ति हुई और यही हास्य रस है। तो उदाहरण आप देख सकते हैं। फिर अगला है वीर रस। युद्ध अथवा किसी कठिन कार्य को करने के लिए हृदय में जो उत्साह जागृत होता है उसे वीर रस। जैसे कोई आपसे कहे कि आप ये कार्य नहीं कर सकते, लेकिन आपको ठान लिया कि मैं ये कार्य करके दिखाऊंगा, तो आपके अंदर एक रस की उत्पन्न हुई, आपके अंदर एक वीरता, वीरता उत्पन्न हुई, वही वीर रस है। तो वीर रस का उदाहरण जैसे चढ़ चेतक पर तलवार उठा करता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। तो यहाँ पर करता था सफल जवानी को।
या और एक उदाहरण दे सकते हैं, चढ़ रणवीर चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। तो ये सबसे वीरता का भाव उत्पन्न हो रहा है, इसलिए यहाँ पर वीर रस है। अगला रस देखते हैं, या आगे एक रस मैंने उदाहरण और भी लिखा है। आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। तो अब अगला रस देखते हैं, शांत रस। तो शांत रस में है तत्व ज्ञान की प्राप्ति अथवा संसार के वैराग्य से शांत की उत्पत्ति, यानी तत्व ज्ञान यानी हमें पूरी तरह के ज्ञान की प्राप्ति हो जाए, जैसे ऋषि मुनि उन्हीं को शांत रस की प्राप्ति होती है, अथवा संसार से वैराग्य, जो वैराग्य ले ले उसी से शांत रस की उत्पन्न होती है। जैसे जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाई, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। यानी जब हरि था तब मैंने, ये साधुओं ने कहा हुआ है, संत कबीर जी ने कहा, जब मैं था, जब हरि थे, जब भगवान श्री हरि थे तब मैं नहीं था, और अब वो हैं तो मैं नहीं हूँ। तो सब अंधियारा, यानी मैंने उस उनका दर्शन नहीं पाया, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा मैं, यानी मेरे जीवन का सारा अंधियारा मिट गया जब मैंने प्रभु रूपी दीप दीपक, प्रभु रूपी भक्ति में मैंने दीपक देख लिया है। तो यहाँ पर शांत रस का उदाहरण मैंने दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर पूरी तरह से रस बताने की कोशिश किया। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको रस समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और आगे आने वाली वीडियो में आपको अलंकार और छंद भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।